नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक बार मेरे चैनल Aap Ka Sath में। मेरा नाम Rohit हुआ और मैं फिर एक न्यू वीडियो के साथ दोस्तों आज मौजूद हूँ। दोस्तों आज के वीडियो में मैं कुछ खास बताने जा रहा हूँ आप लोगों को, like regarding the storage of the data, like आप अपना डेटा कैसे स्टोर कर सकते हैं ऑनलाइन। तो जी हाँ, लाइक एक लाइक फ्री बिल्कुल ऑनलाइन लाइक google की तरफ से एक प्रोडक्ट है, like Google Drive. Google Drive का यूज़ करके आप क्या कर सकते हैं, जो भी आपका जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है, videos है या मूवीज़ क्लिप है, इस टाइप का जो भी चीज़ है आप लोगों का, ये आप ऑनलाइन स्टोर कर सकते हैं। और google drive का सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है, इम्पोर्टेंट फीचर क्या है कि आप अपना डेटा जो है कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं। तो आप कहीं भी हो वर्ल्ड में, आपके पास सिर्फ एक इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए और एक कंप्यूटर होना चाहिए। आप अपना डेटा कहीं से भी अपलोड कर सकते हैं ऑनलाइन और कहीं से भी आप डेटा को डाउनलोड कर सकते हैं। और सबसे बड़ी एक और बात है कि ये जो डेटा है ये सिर्फ आपके पर्सनल यूज़ के लिए होगा, ये प्राइवेट होगा, ये पब्लिक नहीं होगा। जिससे क्या होगा कि जो भी डेटा आप अपलोड कर रहे हैं वो सिर्फ आपके लिए ही होगा, कोई उसको और एक्सेस नहीं कर पाएगा। तो google drive के लिए सबसे पहले आप लोगों को एक google अकाउंट चाहिए। अगर आपके पास Gmail अकाउंट है तो आपको google drive का फिफ्टीन जी बी स्पेस फ्री मिलेगा यूज़ करने के लिए। तो आइए दोस्तों देखते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं अपने google अकाउंट से लॉगिन करके रखा हुआ हूँ पहले से, और मैं इधर google drive को एक्सेस करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैं google drive सर्च करता हूँ। तो देखिए दोस्तों, जो सबसे पहले लिंक आ रहा है W W W dot google dot com slash drive, इस पर आप क्लिक कर लीजिए और आप फ्री में लाइक फिफ्टीन जी बी यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि मैंने पहले भी कहा है, अगर आपके पास Gmail अकाउंट है तो आप बिल्कुल फ्री में यूज़ कर सकते हैं इसको, लेकिन सिर्फ फिफ्टीन जी बी तक। अगर आपको फिफ्टीन जी बी से ज़्यादा यूज़ करना है तो उसके लिए यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट प्लान्स हैं जो कि आप देख सकते हैं। मैं इसका जो भी डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा मैं दे दूँगा। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं google drive का बेसिक features देखने के लिए, लाइक बेसिक क्या हम लोग इसमें कर सकते हैं। उसके लिए आपको सबसे पहले गो टू google drive में जाना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे एक स्क्रीन आ गया है और इस स्क्रीन में बहुत सारे ऑप्शंस हैं। बेसिकली ये सारे फाइल्स है, लाइक जो भी आपका जैसे कि कंप्यूटर में ये फाइल्स होता है और एक फोल्डर्स होता है, उसी तरीके से यहाँ पे आपको यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट फाइल्स हैं जो कि विदाउट फोल्डर में है। और ये आपका ड्राइव है, जैसे कि आपका ये कंप्यूटर में D drive, E drive, F drive होता है, उसी टाइप से ये एक ड्राइव है आपका। यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन भी मिल रहा होगा और जैसे कि रिसेंट यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप जो भी रिसेंट अपलोड किए वो दिखेगा यहाँ पे। शेयर्ड विथ मी में मतलब कि जो भी आपसे शेयर्ड किया गया डॉक्यूमेंट वो दिखेगा। ट्रैश में आपको जो भी आप डेटा डिलीट कर दिए वो दिखेगा। अपग्रेड का भी ऑप्शन यहाँ पे देख सकते होंगे आप, लाइक अगर आपको अपना फिफ्टीन जी बी जो फ्री मिला है अगर उसको अपग्रेड करना चाहते हैं तो आप अपग्रेड ऑप्शन से यहाँ पे जाके अपना जो भी इधर प्राइसिंग है उस हिसाब से देखकर अपग्रेड कर सकते हैं प्लान।
और यहाँ पे आपको दिख सकता है कि like two G B of fifteen G B used, मतलब टोटल मेरा फिफ्टीन जी बी है और टू जी बी मैंने यूज़ कर लिया है। तो आइए दोस्तों देखते हैं माई ड्राइव को कैसे ऑपरेट करना है। तो सिंपली यहाँ पे आपको अगर किसी भी फाइल को सेव करना है इस ड्राइव में तो या तो किसी फोल्डर में सेव करना है या फिर किसी फाइल में सेव करना है, ठीक है। लाइक यहाँ पे नॉर्मली आप यहाँ पे भी सेव कर सकते हैं या फिर कोई फोल्डर बनाकर सेव कर सकते हैं। तो इस वीडियो के पर्पज़ के लिए मैं एक फोल्डर बनाकर उसके अंदर सेव करूँगा डॉक्यूमेंट। तो मैं एक फोल्डर बनाने के लिए सबसे पहले क्या करना है हम लोगों को, यहाँ पे एक राइट क्लिक करना है और न्यू फोल्डर पे यहाँ पे क्लिक करना है। फिर से मैं बता दूँ, न्यू फोल्डर राइट क्लिक करके न्यू फोल्डर पे क्लिक करना है और यहाँ पे मैं टेस्ट दे देता हूँ, लाइक कोई भी नाम दे सकते हैं अपने फोल्डर का यहाँ पे। सिंस मैं ये आपके लिए दिखाने के लिए टेस्ट कर रहा हूँ तो इसलिए टेस्ट दे दे रहा हूँ। तो देख सकते हैं जैसे कि मैंने टेस्ट फोल्डर क्रिएट कर दिया है यहाँ पे एक, और अगर इस फोल्डर के अंदर जाना है आपको तो डबल क्लिक करना है इस पर, ठीक है। और ये आपका अब ये फोल्डर इस माई ड्राइव के अंदर ये फोल्डर है जो कि पूरा एम्प्टी है, इसमें कुछ नहीं है। तो आइए सबसे पहले हम लोग इसमें अपलोड करते हैं। अपलोड करने के लिए कुछ नहीं करना है आपको, जो भी फाइल है आपका वो चूज़ करना है, उसको होल्ड करना है ऐसे माउस क्लिक करके और यहाँ पे लाके ड्रॉप कर देना है। अभी देखिए यहाँ पे आपको लेस देन ए मिनट दिखा रहा है, लाइक जो भी अपलोडिंग आइटम है। अपलोड होने के बाद देखिए यहाँ पे अपलोड हो गया, वन अपलोड कंप्लीट का ऑप्शन यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक है। और जो भी मैंने यहाँ पे अपलोड किया था वो दिखा रहा है। अभी अगर और भी ऑप्शन देखना है तो जैसे कि आप इस पर क्लिक कीजिए, सेलेक्ट करने पे ये ब्लू रंग का हो जाएगा। राइट क्लिक कीजिए, इसको डाउनलोड कर सकते हैं, इस तरह मेक ए कॉपी कर सकते हैं, रीनेम कर सकते हैं, शेयर विथ फ्रेंड्स कर सकते हैं और इसको रिमूव कर सकते हैं। फिर से वापस मैं ड्राइव पे अगर जाऊंगा और फिर से अगर इधर आप अगर देखेंगे तो मेरे पास अब तीन फोल्डर है। फिर से टेस्ट में जाइए, अगर आपको इस फाइल को डिलीट करना है तो यहाँ पे राइट क्लिक कीजिए और रिमूव कर दीजिए। देखिए यहाँ पे रिमूव्ड हो गया, कुछ नहीं है। और ट्रैश में जाके देखिएगा तो आपको एक फाइल जो भी मैंने अपलोड किया था यहाँ पे दिखेगा। फिर से माई ड्राइव में जाइए, अब इस फोल्डर पे क्लिक कीजिए, कुछ नहीं है इस फोल्डर में। फिर से अगर इस फोल्डर को ही डिलीट करना है आपको तो राइट क्लिक कीजिए और रिमूव कीजिए, ये फोल्डर भी डिलीट हो गया। तो दोस्तों ये एक शॉर्ट इंट्रोडक्शन था, लाइक शॉर्ट इन बेसिक जो भी फंक्शनलिटी आप google drive पे कर सकते हैं, सारा कुछ कवर किया मैंने यहाँ पे। मैं ऐसा करता हूँ कि ये वीडियो आपको हेल्पफुल रहा होगा और आपको इससे कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को Subscribe कीजिए और इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए। अगर कोई भी आपका क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट सेक्शन में जाके अपना क्वेश्चन डाल सकते हैं। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।